पेल पत्री आप श्रिविलिन पर पेले चड़ा रहे हैं, उसके बाद जल चड़ा रहे हैं दूसरा, जल चड़ाने के बाद पेल पत्र चड़ा रहे हैं ये दो अलग-अलग करम हैं चंकर भगवान कहा। आप समझ भी यह प्रसंद कभी नहीं आया आजाया है तो उसको समझ कि पहले पेलपत्र उसके बाद में जल जो चड़ाया जाता है यह रोग उसकी किल से रहे हैं आप श्युमंदर में जाकर दर्शन करेंगे तो दो चीदि अपने को दर्शन करने को मिलेगी एक भग आता है शंकर जी के मंदर में अलोग भाव उसे पहुचते हैं तो पहले वो क्या करते हैं पहले बेलपत्र चड़ा देते हैं फिर जल चड़ा देते हैं और एक भग तुझे श्युमंदर में पहुचता है पहले जल चड़ाता है फिर बेलपत्र चड़ाता है दोनों का अलग अलग तोनों का अलग रख भाव रहें पहला अगर बेलपत्र चड़ाया है और उसके बाद अगर शंकर बगवान पर जल चड़ा रहे हो तो यह रोग मुझति के लिए होता है जैसे बड़े रोग किसी को हो जाए रोग किसी को गेर ले तो वो बेलपत्री चड़ामे के बाद फिर जल चड़ाएगा तो उसको रोग घंजाएगा और फिर वो रोग को ठामने के लिए बेल्पत्री पहले सभद लोग के लिए सिदद्द के लिए आप अच्छे का अरषन के लिए मन की प्रसनता के लिए आनंदता केलिए अप शिवा प्राधना कर रहे होंकिए। तो आप जल चड़ा कर फिर बेलपत्री चड़ाए उसका लाव आनंत में आपने जल चड़ाया या इसके बाद बेलपत्र चड़ाए बस एक बात का इसमर्ण आपको होना चाहिए शुमाह पुराण का कि जब भी आप भगान शंकर को बेलपत्र चड़ाते हैं बेलपत्र समर्पित करते हैं बेलपत्र समर्पित करते समय प्रयास करा करें कि ये बेलपत्र को जब भी आप समर्पित करें प्रयास करें कि बीच की जो पत्ती होती है बेलपत्र की मद्य की जो पत्ती होती है उसको अ बेलपत्र जो भगवान संकर को समर्पिद करते हैं उसका मद्ध जो भाग होता है उसको पकड़कर बेलपत्री को श्युव को समर्पिद करने है पूरवक की कताओं में यह वर्णन किया है कि बेलपत्री की गंडी का मुख का होना चाहिए पूरवक की कताओं में यह भी बताया गया है कि बेलपत्री की दोनों तीनों डंडीयों के बीच में तीनों पत्रीयों के बीच में जो खाली जबा होती है उसका क्या मात्त है यह पूरवक की कताओं में पहले बता चाहिए पर आज जो क्रम कल रहा है तता का उसमें अपन जो समझ रहे हैं वो यह होना चाहिए कि आप किस कामना से जल चड़ा रहे हैं आपके जल चड़ाने का क्रम क्या है अगर आप रोग मुक्ति के लिए चड़ा रहे हैं तो पहले बेल पत्र चड़ाएगी फिर जल चड़ाएगा आप तारे सदी के लिए चड़ा रहे हैं, पहले जल चड़ेगा, तो बेल पत्र चड़ेगी